जय हिंद दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की होली बहुत अच्छी रही होगी और आप लोग नहा धोकर इस समय आराम कर रहे होंगे। दोस्तों चलिए बात करते हैं इस वीडियो में तोतला Javed Miandad के खिलाफ, जो ipl 2024 को लेकर रोज़ कोई ना कोई घटिया बात कर ही देता है। आप लोगों ने इस वीडियो में देखा होगा कि मीडिया वाले ने जब पूछा कि बीसीसीआई ना पीएसएल खेलने के लिए अपने खिलाड़ियों को भेजता, ना ipl के लिए पाकिस्तानी खिलाड़ियों को लेता है, इसकी क्या वजह है, तो तोतला Javed Miandad का कहना है कि जब तक नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट में है तब तक क्रिकेट भारत और पाकिस्तान के बीच बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। मैं इस तोतले को सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि सबसे पहले ये अपनी जुबान सुधारे। ये जब बोलता है पता नहीं क्या बोलते हुए चला जाता है, मुझे तो इसकी आधी बातें समझ भी नहीं आती, लेकिन जितनी बातें इसकी मुझको समझ आती है मैं उनको बताऊँ तो ये जब भी मीडिया में आता है तो ये एक बार नरेंद्र मोदी को लेकर ज़रूर जहर उगलता है। अब इसने बोला है कि जब तक नरेंद्र मोदी हैं तब तक तो हमारा अस्तित्व भारत के साथ पॉसिबल नहीं है। इसी लहजे में ये बोल रहा था मीडिया के सामने। मैं इन भिखारिस्तानियों को ये कहते कहते थक गया हूँ कि यदि तुम्हें भारत के साथ अच्छा व्यवहार करना है तो पहले तुम्हें इंसान बनना पड़ेगा, लेकिन तुम वो बनोगे नहीं, तुम तो जाहिल के जाहिल ही हो और जानवर रहोगे ही रहोगे। तो फिर तुम्हारा भारत के खिलाफ कभी रिश्ता सुधरने वाला नहीं है। जब तक तुम अपना जाहिलपना नहीं सुधारोगे तब तक भारत वाले तुमको मुँह लगाने वाले नहीं है। और दूसरी बात, तुम हमेशा ipl को लेकर जो बहस किया करते हो कि ipl ऐसी है, ipl वैसी है, ipl यदि हमारे खिलाड़ियों को खिलाता तो ipl आज यहाँ नहीं वहाँ होता। अब नमूने ipl इस समय उस ऊंचाई को छू चुका है कि इसके बराबरी का दुनिया में कोई भी लीग नहीं है। तो तुम क्यों हमेशा ये कहते हो कि हमारे खिलाड़ी होते तो ipl नई नई ऊंचाइयाँ छूता। दोस्तों यदि मैं बताऊं तो इन भिखारिस्तानियों को ये देखकर बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि दुनिया के सभी खिलाड़ी ipl में खेल रहे हैं, लेकिन सिर्फ पाकिस्तानी ही ipl में नहीं खेल रहे हैं। इसीलिए ये रोज़ टीवी पर बैठकर कुछ ना कुछ फुसकी छोड़ा करते हैं। वहीं पर Tanveer Ahmad का कहना है कि जब दुनिया के सभी खिलाड़ी ipl में खेल सकते हैं तो पाकिस्तानी क्यों नहीं खेल सकते। आखिर भारत गवर्नमेंट ऐसा क्यों कहती है कि जिसका पाकिस्तानी वीज़ा होगा उसे हम ipl में नहीं खिलाएंगे। पाकिस्तान के काफ़ी खिलाड़ी पाकिस्तान छोड़कर अन्य देशों से खेलते हैं तो ipl खेल रहे हैं, जिम्बाब्वे यूएई के खिलाड़ी, लेकिन हमारे पाकिस्तानी खिलाड़ी ipl नहीं खेल पा रहे हैं। तो मैं Tanveer Ahmad को बस एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि वो पाकिस्तान छोड़कर चले गए हैं तो आदमी हो गए हैं, क्योंकि वो जानते थे कि पाकिस्तान में यदि वो भी रहेंगे तो वो भी धर्म के नाम पर जाहिलपना ही करेंगे, कभी आदमी नहीं बनेंगे, वो शैतान का शैतान ही रह जाएंगे। तो अपना देश छोड़कर अन्य देश में चले गए और उनके अंदर इंसानियत आ गई। वो कभी किसी देश के बारे में गलत नहीं सोचते, इसीलिए उनको ipl में मौका मिल रहा है। लेकिन तुम तो हमेशा जहाँ खाते हो उसी खा-, थाली में छेद करने के लिए सोचते हो, तो तुम्हें मौका देगा कौन। वहीं पर कुछ मीडिया वाले ये भी फुसकी छोड़ रहे हैं कि इस समय मोहम्मद रिजवान दुनिया का नंबर 1 बैट्समैन है। अब किस लहजे से तुम कह देते हो कि वो दुनिया का नंबर 1 बैट्समैन है।
वो टी ट्वेंटी में नंबर वन पे नहीं है, वनडे में नहीं है, टेस्ट में अता पता नहीं है, और तुम मानते हो कि दुनिया का नंबर वन बैट्समैन है। यदि वो ipl में होता तो सबसे महंगा बिकता। वहीं पर किसी एक ने ये भी बोल दिया, उसका तो मैं नाम नहीं जानता हूँ, उसका कहना है कि शाहीन शाह अफरीदी और हसन अली यदि ipl खेलने के लिए जाते तो पैट कमिंस और मिचेल स्टार्क से महंगे होते। अबे साले, तुम कौन सा नशा करके आकर मीडिया में बातें करते हो, मुझे तो ये बताओ, क्योंकि मैं भी वही नशा करना चाहता हूँ। जब मैं वो नशा करूँगा तभी ही तुमको कुछ बता पाऊँगा। साले तुम आकर ऐसी बातें छोड़ देते हो कि उसके बारे में कुछ कहना भी मुश्किल हो जाता है। ये शाहीन शाह अफरीदी और हसन अली कब से मिचेल स्टार्क और पैट कमिंस से बराबरी करने लगे बे? तुम्हें ये नहीं पता कि भारत में उनके जैसे जैसे प्लेयर गलियों में घूमते हैं, हमारे यहाँ रणजी मैच खेलते हैं, और तुम उनको अपने यहाँ हीरो मानते हो। तुम मानो बे, इंडिया में उनकी कोई कदर नहीं होने वाली है। दोस्तों ये पाकिस्तानी तो रोज़ अपना फुसकी छोड़ते रहते हैं और इनको सही सबक सिखाने के लिए हम लोग तो बैठे ही हैं। लेकिन आप लोग क्या सोचते हैं, जो हम इन भिखारिस्तानियों के बारे में कहते हैं सही है या गलत, कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा।